विश्व आदिवासी दिवस पर इंडोर स्टेडियम में आदिवासी कायकरम रखा गया था जहां किसी वज़र से मुखिमंति साय नहीं पहुंच पाए इसी कुल लेकर PCC चीफ दीपक बैज ने भाज़पा सरकार पर हमला बोला प्रेस कॉन्फियंस की दौरान उन्होंने कहा कि कल भार्टी जनता पार्टी ने आदिवासी दिवस पर आदिवासी दिवस कायकरमों का मुखिमंति साय ने वहिश्कार किया है आगे उन्होंने कहा कि कमरेस की कारिकाल में आदिवासी समाज का कायकरम मनाया जाता था उन्हें स दाहिर है कि RSS के दबाओं में भाजपा ने आदिवासी दिवस का इस तरीके से भाईशकार किया। आदिवासियों का अपमान RSS के खुले विरूद की बज़ा से क्या सरकार दबाओं में आई। जीका और दूसरा कारेकरम मानने राम विचार नेताम जीका। लेकिन दोनों ही कारेकरमी गोशना के बाद सरकार के प्रतिनिदी वहाँ पे नहीं पहुचे। एक राइपूर इंडोर स्टेडियम में और दूसरा जहां आदिवासियों मुख्य मंत्री विच्व देव साही को फुसामील होना था। और दूसरा कारेकरम महांत गासिदास संग्राले की कला वितिका में आदिवासियों पर आयोजीत एक प्रदर्शनी थी जहां मंत्री राम लिताम जी को वहाँ पे उपस्तित ओना था। पिछले पांच वर्सों में कांग्रेस की सरकार ने विच्व आदिवासियों दिवस को एक उत्सव और महत्सव के रूप दिया और इसके लिए सारवजनिक रूप से आवकास भी गोशित किये। हमारी सरकार ने विच्व आदिवासियों निरित्य महत्सव मनाना सुरू किया जिसमें पूरे देश और कई अन्य देशों से आदिवासियों नर्तों का दल आया करता था। पूरे देश में आदिवासी समाज देख रहा था कि चतिश गड़ में किस तरह से आदिवासी समाज को सम्मान मिल रहा है अब सवाल यहा है कि ऐसा क्यों हुआ मैने कल ही आदिवासी दिवस के दिन मानने मुख्य मंतरी को पत्र लिक कर कुछ सवाल पूछे थे कि आप प्रदेश के आदिवासी समाज से आते हो निस्टित रूप से हम सभी को गरव है आधिवासी समाज का मुख्य मंतरी हो लेकिन आदिवासी समाज आपके इस साथ से आठ मेने के कारेकाल से नाराज है इसलिए नाराज और आक्रोसी थे इसलिए कि आपके साथ से आठ मेने के कारेकाल में बस्तर के आदिवासियों को लगातार फर्जी नक्सिली के नाम से फर्जी एंकाउंटर फर्जी सरेंडर फर्जी डक्सली नाम से जेल भेजना जो पंदरा साल की सरकार में आपकी सरकार ने किया वही आपने इस आठ मैने की साथ से आठ मैने की सरकार में भी आप करने है बस्तर से लेके सरगुजा तक मलेरिया और डाइरिया से हमारे आदिवासी भाहिवेनों की मौत हो रही है लेकिन सरकार इस मौतों को लगातार जूट बोलकर छुपाने में लगी हुई है अरणेक जंगल को काटे जा रहे है आपने कटाई कनुमती दी वहां के आदिवासियों को उजाडने का काम आपकी सरकार कर रही है इस पे आप कुछ भी नहीं बोल रहे हैं इसलिए आदिवासी समाज आपसे आक्रोसी था है मैंने कली ही पहले ही मैंने कहा था उसी का नतीजा है कि कल मुख्यमंत्री जी आदिवासी दिवस के दिन आदिवासी समाज के कारिकरम में नहीं जा पाना ये कहीं न कहीं सबसे बड़ा उधारण और सबसे बड़ा कारण है मेरा सवाल है ऐसा दरशल हुआ कि अखिल भारती वनवासी कल्याण आसरम के कहने पर आप अगर देखेंगे कल का पोस्ट वनवासी कल्याण आसरम का उन्होंने सिधा-सिधा आप ये पोस्ट वनवासी कल्याण आसरम का उन्होंने सिधा-सिधा आदिवासी विश्वादिवासी दिवस को आउचित हीन करार दिया यह सहस्ता गोसित रूप से राष्टी स्वयम सेवक यानी RSS का एक अनुसासिक संगटन है यानी RSS ही इसे संचालित करता है वनवासी कल्याण आसरम के राष्टी अद्यक सत्यंद्र सी ने एक सारवजिनिक बयान जारी किया इस बयान को बकाइदा उनके फेस्वुक पेज़ पर भी लगया गया है इस बयान में उन्होंने कहा कि विश्वादिवासी दिवस की भारत में कोई याउचित नहीं है उन्होंने कहा कि विश्वादिवासी दिवस कोई अंतराष्टिस सड्यंत्र है इसका मतलब है कि उन्होंने आदिवासी संस्कृति और परंपराओं को मानने से इनकार कर दिया वनवासी कल्याण आसरम की और से जारी इस बयान को आरेशेश की और से दवाओ की तरह देखना चाहिए इस दवाओ का भाजपा की सरकार पर बहुत बड़ा असर हुआ है भाजपा सरकार नागपूर से चलती है क्रोनोलिजी समझिए हम तो कहते दे सुरू से कि यह चतिजगण की डवल इंजन की सरकार दिल्ली की रिमोट कंट्रोल से संचाली तो रही है लेकिन कल विश्व आधिवासी दिवस के दिन ये पता चला कि यह सरकार दिल्ली से रिमोट कंट्रोल से चलती है साथी नागपूर के रिमोट कंट्रोल से भी यह सरकार चल रही है चतिजगण सरकार की ओर से हर साल विश्व आधिवासी दिवस विश्व आधिवासी दिन ग्यापन जारी किये जाते हैं मुक्यमंत्री को और से आधिवासी समाज को अगरिम सुबकामनाई दी जाती थी ना तो सरकार ने कोई विग्यापन जारी किया और नहीं मीडिया को मुख्यमंत्री गोर से कोई सुबकामनाई जारी की गई